आप जानते हैं कि बच्चों के अंदर चीनी की माता कितनी होनी चाहिए और कितनी नहीं? जी हाँ यदि आपके घर में बच्चे हैं और आप भी बहुत ज्यादा मीठे के शौकीन हैं तो आपको दुबार से सोचने की जरूरत है क्योंकि यदि आप अपने बच्चों को जरूरत से ज्यादा मीठा खिलाते हैं तो ये उनकी सेहत के लिए बहुत सारी परिशानिया मु हो सकती हैं एक शोट से बात सामने आई है कि जो भी बच्चे ज्यादा मातरा में शक्कर का सेवन करते हैं उनके शेरी में ओबिसिटी, कॉलिस्ट्रोल और मोटापा ये सारी चीजे बहुत ही भारी मातरा में पाए जाती हैं जिसकी वज़े से छोटी उम्र में ही बच्चों का बजल बढ़ना शुरू हो जाता है कई बार इस वज़े से छोटे बच्चों के अंदर टाइप 2 डाइबिटीज या फिर इंसुलिन जैसी प्रॉब्लम्स भी होने लगती हैं इसे लिए यदि आप चाहते हैं कि आपके बच्चों के खाने के अंदर शक्कर की मातरा लिमि के बच्चों को भी हलकी चीनी खाने की आदत धीरे धीरे पढ़ना शुरू हो जाएगी और उसी की वज़े से उनकी डाइट में भी काफी ज्यादा अच्छा सुधार आएगा यदि आप चाहते हैं कि आपके बच्चे चीनी की मातरा काफी कम करें तो आपको उनके स्वीट की मातरा भी कम करनी चाहिए जैसे की चॉकलेट या फिर ब्राउनीज आदी इन साली चीजों के अंदर भी बहुत ज्यादा मातरा में शक्कर होती है जिसकी वज़े से बच्चों को काफी ज्यादा प्रॉब्म्स का सामना करना पड़ता है सो फ्रेंज इस वीडियो को देखी और अपने बच्चों के खाने के अंदर शक्कर की मातरा को संपूलित करने के बारे में सोचे अपने व्यूज को हमाय साथ शेर जरूर करें और मेरी ब्यूटी और हेल्थ से डिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्योब पर ला